ओ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। आज श्रीमद् भगवत गीता के छठे अध्याय के सातवें श्लोक पर प्रवचन करने जा रहा हूँ। इसमें भगवान कहते हैं, श्री भगवान उवाच, जितात्मनः प्रशान्तस्य परमात्मा समाहितः, शीतोष्ण सुख दुखेशु तथा मान अपमानयो। इसका अर्थ है कि जिसने अपने मन को जीत लिया है, वैसा व्यक्ति अनुकूलता और प्रतिकूलता, यहाँ पर जो शीत और उष्ण शब्द आए हैं, ये सामान्य अर्थ में तो शरद और गर्म के लिए जाने जाते हैं, परंतु शरद और गर्म सिर्फ़ हमारी जो त्वग इंद्रिय है, त्वचा इंद्रिय है, इसी के लिए प्रयोग हो सकता है। तो अन्य जो इंद्रियों के जो विषय हैं, जैसे नासिका के विषय गंध हैं और आँख यानी चक्षु के विषय जो है रूप है, उसी तरह से कर्ण के जो विषय हैं वो श्रवण है। तो अलग अलग इंद्रियों के अलग अलग विषय हैं। जीभ मुँह के विषय जो है वो रसना है। तो फिर यहाँ अलग अलग विषयों का ज़िक्र नहीं होने की वजह से उन सभी इंद्रियों के विषयों को इसमें शामिल करना होगा। इसलिए शीत और उष्ण अनुकूलता और प्रतिकूलता के अर्थ में ही लिया जाना चाहिए। यानी तमाम इंद्रियों के जो विषय हैं, जो अनुकूल और प्रतिकूल वातावरण बनाते हैं, उसमें व्यक्ति प्रशांत है, यानी निर्विकार है, सम है, उससे उसका मन डोल नहीं रहा है।
और सुख और दुख, सुख भी वह चीज़ है कि जब कोई ऐसी कोई वेदना होती है जो कि हमारे अनुकूल है तो उसको हम सुख कहते हैं। और जो प्रतिकूल वेदनाएँ हैं, उसको हम लोग दुख कहते हैं। जो प्रतिकूल घटना घटती है, जो मन के अनुकूल घटना नहीं घटती है तो कहते हैं दुख हो रहा है। और जो मन के अनुकूल घटना घटती है तो कहते हैं कि सुख हो रहा है। सामान्य भाषा में तो जिसके पास घर द्वार है, धन संपत्ति है, बंधु बांधव हैं, पत्नी पुत्र हैं, माँ बाप हैं, वाहन है, अच्छे पद हैं, तो ऐसे लोगों को जो स्वस्थ है, ऐसे लोगों को कहा जाता है कि ये सुखी है। और जिनके पास ये सब नहीं है या हैं तो उनके अनुकूल नहीं है तो कहा जाता है दुख में है। तो यह सुख और दुख सामान्य लोगों को प्रभावित करते हैं। जो अनुकूल हैं वही कभी प्रतिकूल हो जाएँगे, जो प्रतिकूल हैं वही कभी अनुकूल हो जाते हैं। यहाँ न कोई मित्र है न कोई शत्रु है, सब अपने हित के मित्र हैं और अहित के शत्रु हैं। तो इन अनुकूलता और प्रतिकूलता की स्थिति में जो प्रवाहित होता रहता है, जो इनसे प्रभावित होता रहता है, यानी जो इनको भोग रहा है, वह व्यक्ति सांसारिक कहलाता है। और जो निर्विकार रहता है और सम रहता है, यानी उसका मन नहीं डोलता है, वो अपने में स्थित है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, खाना मिल रहा है नहीं मिल रहा है, लोग उसकी मान बढ़ाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, अपमान कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं। इसलिए भगवान ने इसमें मान और अपमान भी शब्द जोड़ा है।
अक्सर हम लोग यह समझते हैं कि यदि कोई मान कर रहा है तो हमारा गुण है वह, जिसकी वजह से हमें इज़्ज़त दे रहा है। और यदि अपमान कर रहा है तो इसका दुर्गुण है, इसकी वजह से अपमान कर रहा है। लेकिन दूसरे के गुण को अपना गुण मान लेना, जैसे कोई सम्मानित कर रहा है तो उसके गुण को या उसका गुण है तो उसके गुण को अपना गुण मान लेना, या तो उस व्यक्ति की सज्जनता है, उदारता है कि वह हमें सम्मानित कर रहा है, वह सभी को सम्मानित करता होगा। तो अपना गुण मान लेना उचित नहीं है। और जो अपमानित कर रहा है, उसको उसका दुर्गुण मानना भी उचित नहीं है, क्योंकि सभी को अपमानित नहीं करता होगा वो। तो एक साधक को यही चाहिए कि वो मान मिले तो उस व्यक्ति की सज्जनता माने, अपमान मिले तो अपने में ही कहीं देखना चाहिए कि कहीं अब हमारे में तो कोई दुर्गुण नहीं है, हमारे में तो कोई कमी नहीं रह गई। और अपमानित करने वाले को समझना चाहिए कि हमें ही अपने किसी कर्म के फल का निमित्त बनकर आया है और ईश्वर का ही भेजा हुआ स्वरूप है तो व्यक्ति शांत रहता है। ऐसे में ही वह मान और अपमान से ऊपर उठ सकता है। तो परिस्थितियाँ चाहे हमारे भीतर की हों, चाहे बाहर की हों, इन दोनों ही अवस्थाओं में मनुष्य को सम रहना चाहिए, यानी अपना मन उसका शांत रहना चाहिए, स्थित रहना चाहिए, मन नहीं डोलना चाहिए। ऐसी स्थिति में ही कहा जाता है कि वह परमात्मा को प्राप्त है। परम तत्व, परमात्मा परम तत्व है और परम तत्व एक रस सदैव रहता है, समरस रहता है, निर्विकार रहता है। तो परम तत्व को प्राप्त व्यक्ति हर तरह की अनुकूल प्रतिकूल परिस्थिति में सम बना हुआ रहता है, मान अपमान में सम बना हुआ रहता है, सुख और दुख में सम बना हुआ रहता है। तो सुख और दुख, मान और अपमान, अनुकूल और प्रतिकूल, इन छहों परिस्थितियों में जो व्यक्ति प्रशांत रहता है, इसका मतलब है कि वह परमात्म तत्व में स्थित है, उसने अपने मन को जीत लिया है। और ऐसे ही व्यक्ति सिद्ध कहे जाते हैं, ऐसे ही व्यक्ति कर्मयोगी कहे जाते हैं, ऐसे ही व्यक्ति भक्त कहे जाते हैं। और यही गीता के इस श्लोक का भावार्थ है। ओम हरि। ओ।